तो सपनी में घर की अंदर बारिस का पानी भर जाने के मतलब कई तरीकों से समझे जा सकती हैं मुख्य रूप से इस सपनी की अर्थ को समझने के 5 संकेत हैं और यदि आप इस संकेतों को समझ कर अपने आप में बदलाब कर लेते हैं तो निश्चित ही आप सफल्ख हो जाएंगे वह 5 संकीत क्या है आईए जानते हैं पहले संकीत की अनुसार यह सपना emotional condition को दिखाता है घर की अंदर बारिस का पानी भरना अक्सर आपकी भावनाओं का प्रतीक हो सकता है यदि साफ बारिस का पानी घर में भरा हुआ देखती है तो यह दिखाता है कि आप अपने अंदर बहुत सारे इच्छाओं को रखी हुई है तब बड़े बड़े आपकी सपनी हैं जिने आप बहुत जल्दी पूरा करना चाहती है यह सपना आपको संकेत करता है कि आपको सब्र रखने की जरूरत है यह जब आप सपनी में घर के अंदर गंदा बारिस का पानी देखती हैं तो यह इस बात का संकेत हो सकता है कि आप भावनात्मक रूप से अधिक भारी महसूस कर रही है या आपके जीवन में कुछ ऐसे भाबनात्मक मुद्दे हैं जिनने आप समालने की कोशिस कर रहे हैं दूसरा संकेत बैलेंस की और ध्यान केंदित करने से जुड़ा हुआ है यह सपना इस बात का संकेत हो सकता है कि आप अपने जीवन में नियंतरण की कमी महसूस कर रहे हैं बारिस का पानी घर में भर जाना आपके नियंतरण से भार होने वाली परस्तियों को दर्शा सकता है जो आपकी जीवन में किसी समस्या या तनाप को इंगित करता है तीसरा संकेत परिवर्तन से जुड़ा हुआ है सपने में पानी अक्सर परिवर्तन का प्रतीक होता है घर में बारिस का पानी भर जाना इस बात का संकेत हो सकता है कि आपके जीवन में कोई महत्रपूर बदलाफ होने वाली है यह बदलाफ सकारत्मक या नकारत्मक दोनों हो सकती हैं क्योंकि यह इस बात पर निर्वर करता है कि आपने जो सपनी में घर की अंदर बारिस का पानी देखा है उसमें आपका पानी के प्रति अनुभब कैसा रहा है दौती संकेत की अनुसार यदि पानी घर में गुसकर नुकसान पहुचा रहा है तो यह इस बात का संकेत हो सकता है कि आपकी जीवन में समस्याए हैं जो आपको आगे भढ़ने से रोक रही हैं यह संकेत हो सकता है कि आपको अपने जीवन में कुछ कठनाईयों का सामना करना पड़ सकता है या पहले से ही उनका सामना कर रही है यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है आच्मा संकेत आंतरिक सांती से जुड़ा हुआ माना जाता है यह सपना इस बात का भी संकेत हो सकता है कि आपको अपने भीतर सांती और इस्थिरता की आवश सकता है पानी का घर में भरना आपके जीवन में उथल पुतल और आइस्थरता को दर्शा सकता है और यह इस बात का संकीत हो सकता है कि आपको अपने मांसिक और भावनात्मक स्वास्ते पर ध्यान देना चाहिए यह سबना आपको सलः करता है कि आपको समय ध्यान करने की विशेश आव सकता है यदि आप मेडिटेशन करते हैं तो आप अपनी मन की इस्तती को बैलेंस कर सकते हैं और समस्याव पर विजय प्राप्त कर सकते हैं जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं भगवान आपकी हर मनुकामना को पूरा करें ओम जैसाई राम जैश्री किष्णा राधी राधी